नमस्कार शातियों आपका एक बार फिर से हमारे ओनलाइन प्रेटफर्म जस्तनाफ क्लासेज में स्वागत है हम BAC Second Year के Chemistry पेपर का विशलेशन कर रहे थे उसमें पहले हमने BAC Second Year Inorganic Chemistry के पेपर का विशलेशन किया आज हम BAC Second Year Organic Chemistry के पेपर का विशलेशन करेंगे आपको तीनो पेपर को मिला कर जो सौपन नमबर है 54 नमबर लाने पड़ते हैं 500 नमबर में से यदि आपके एक पेपर में 0 नमबर भी आ जाए तो अभी छल जाएगा तीनो पेपर को मिला कर आप मेरे अनुसार 2020 नमबर तीनो पेपर में लेकर आओगे तो भी आप आराम से पास हो जाओगे तो इस बार बहुत एजी पैटर्न है आपको पार्ट A में केवल पांस क्यूशन करने है दस में से और पार्ट B में कोई भी तीन क्यूशन करने है एक यूनिट से दो क्यूशन कर सकते हैं तर दस में से कोई भी तीन क्यूशन और पार्ट सी में आपको कोई भी क्यूशन नहीं करना है तो इस बार आपके यसी सेकंड एर और्गनिक केमेस्टी में पांस यूनिट है फर्ष्ट विदू सुंबकिय स्पेक्ट्रम, सेकंड एलकॉल तता फिनॉल, थर्ड एडियाइड तता किटोन, फौर कार्बोक्स लिगमल इथर और यूनिट फाइप नाइटोजन योगी अब हम एक एक यूनिट के मत्पन टॉपिक की डिसकसन करते हैं, कौन सा टॉपिक आपके लिए मत्पन ने अब बात करते हैं पहले यूनिट फर्ष्ट से, आपकी फर्ष्ट यूनिट है विदू सुंबकिय स्पेक्ट्रम यहाँ पर मैं आपको एक बात बता देता हूँ, कि यह यूनिट पूरी आपके जो ठोरी का पार्ट है, इसमें कोई भी अभी किरिया नहीं है, तो पूरी पूरी ठोरी है लेकिन इसमें एक लेंड़ा मैक्सिमम की वेलू गयाद करना, यह एक नुमरिकल की टाइप क्यूशन है यह कोई भी स्टुडेंट कर लेता है, तो मेरे अनुसार यह यूनिट बेस्ट है लेकिन लेंब्डा मैक्सिमम का मान ग्याद करने का क्यूशन 100% आता है यदि वो क्यूशन आप नहीं कर पाए तो इस युनिट को सोड़ कर कोई भी अन्य युनिट त्यार करें तो युनिट फर्स्ट विदू सुंब की स्पेक्ट्रम इसके मतपन टॉपिक पहला है बीयर लेंबड सिद्धानत वो उसकी सीमा है वानुप्रियोग फिर पराबैंग नी विकिर्ण या यूवी के विभीन परकार के संकर्मन स्यार संकर्मन है उनके उर्जा का करम भी आपको पुशा जा सकता है मैं आपको बता देता हूँ कि यह यूनिट बहुत इजी है लेकिन इसमें लेंबडा वेक्सिमां की वेल्यू गयाद करना यह क्यूशन इसमें मैटमन बन जाता है यदि यह आपको समझ में आ जाता है तो यह यूनिट पड़े अन्यता यह यूनिट नहीं पड़े क्योंकि पार्ट A में भी इसी से क्यूशन आता है की lambda maximum की value ग्यार कीजिए और उसके साथ में bethochromic, hyperchromic, hypochromic, hypsochromic में से किसी एकी परीबस आती है और कभी-कभी आपको UV के विभीन परकार के संक्रमन से विक्यूशन पूछ सकते है तो इस यूनिट पे बियर लेंबड से दन्त और लेंबडा मैक्सिमम की value और विभीन परकार के संक्रमन और ये सियार परकार के shift है इनका कोई भी क्यूशन है वो आप त्यार जरूर कर लें और ये भी टॉपिक आप पढ़ते रहें अब एक बात आपको जो आपके लिए जरूरी है ये बता दू कि इस बार 90% क्यूशन है पिछले sword paper में से आ रहे हैं अभी तग जितने paper मैंने देखे हैं तो आप sword paper के part A और part B जरूर जरूर पढ़ते हैं क्योंकि उसी से आप पास हो सकते हैं इस बार पिछली बार तो कम आये थे लेकिन इस बार 90% एज इटीस क्यूशन आ रहे हैं तो आप part A और part B जो last year का paper है उसको सोड़ दे और उसके बाद में पांस सालों के paper आप जरूर पढ़ते हैं बाम बात करते हैं यूनीट दो एलकोल तो था फिनॉल इसमें मैंने राइट करते हैं इसलिए लगाया है कि यह आपने class 12 में पढ़ा था जो second book थी आपकी और गेनिक chemistry की उसमें आपने ये यूनीट पढ़ी थी तो हाइटोजन बंध वो उसके परकार बहुत ही महाध्यम फ़न है एलकोल में अमलियो कोण अर्ता अलकोल की अमलियता फिनॉल के कौन से गोन है रिमान टीमा नभी करिया और पीया फिनॉल का एश्टरि करन वा कार्बोक्स ली करन अब यहां पर क्या है कि बाकिस सभी यूनिट है इसमें नाम से आपके अभिक्रिया आएगी जैसे गाटरमान अभिक्रिया को समझाओ थिली माइड अभिक्रिया को समझाओ या विटिंग अभिक्रिया को समझाओ इसी परकार से तो इसमें भी रीमान टीमान अभी करिया गाटरमान अभी करिया यह बहुत ही महत्पोन है आप और जो फिनॉल के अमलियता है वो भी महत्पोन है तो पढ़ के जाएं तो यह यूनिट दो से समझ देता महत्पोन टॉपिक है इसमें निजली करण फिनॉल का अमलिय अगोन री अभिक्रिया है वो बहुत ही महत्पुण है जैसे कि हम बात करते हैं यूनिट थर्ड एड़ी आइड दता की टॉन यह भी आपके कलास 12 में पूरी की पूरी यूनिट थी तो आप कलास 12 के आपके पास नोट से है तो उसमें से भी इन अभिक्रियां को पढ़ सकते हैं कलीमेंसन वो वॉल्फ किसनर अफसेम अभिक्रिया एडिया इड़ता की टॉन की क्रिया सीलता तो यह जो भी नाम की अभिक्रिया है आप दो यूनिट पढ़नी है आपको और उसमें से जो नाम की अभिक्रिया है वो आप एक दम त्यार कर लें आपको टिप्स के उपर याद रखें उससे आप क्यूशन कर लोगे क्यूंकि पार्ट A के आप पिछले 5 साल के जो सौल्ड पेपर पड़ोगे तो उससे पार्ट A क्लियर हो जाएगा और पार्ट B में आप 2-3 यूनिट के जो मत्पूर नाम के बिक्रिया हैं वो भी पड़ोगे तो भी पार्ट आपके B क्ल देशता है फिजीकल और इन और्गनिक में बात नहीं कर रहा हूं लेकिन और्गनिक केमेश्टी में 100% जो पिछले 5 साल के पेपर है उसमें 70% से ज़्यादा उसी में से आते हैं आप पिछले 5 साल के सौल्ड पेपर उठा कर देखिए और उनका मिलान कर लीजिए तो यूनि वोलफ किसनर उप्षेंट अडी आईडी तता की टोन के किरिया सीजिता है है यह यूनिट है यह बहुत ही बड़ी है और वैसे सभी य्थ यूनिट है रखी बड़ी है लेकिन मैं आने जो मत्पुन मत्पुन टौपिक है वही बताए है जो आपके लिए जरूरी है अब हम गिन्यार अभी कर्मक, वी कार्बॉक्सली करण, एस्टी करण की किरिया विदी, जल अपसेन की किरिया विदी या साबुनी करण, मेलोनिक एस्टर, विलियम संसलेशन, इथर व एपोक्साइड बनाने की विदिया, और ये वर्षा बलो की जगए है वसा अमला बनाने की गिन्यार अभी कर्मक, जो भी इस यूनीट में कई परकार के अभी कर्मक है, तो ये पार्ट में पूसा जा सकता है, जिस भी अभी कर्मक यूज आता है, तो उसका आप जो फॉर्मूला है वो जरूर याद रखें, तो गिन्यार अभी कर्मक, वी कार्बॉक्सली करण, एस् किरिया विदी वी कार्बोक्स लेकरण जल अपसंग की किरिया विदी विलियम संसले संड ये सब यूनिट से आर कार्बोक्स लेकमल इतर एपकॉट साइड से समंधित मत पुन टॉपिक है वैसे यह भी यूनिट थोड़ी से आड़ है क्योंकि इसको तीन भागाओं बाटा ग करते हैं आज की लस्ट यूनिट की यूनिट फाइफ नाइटोजन योगी इसमें भी कई परकार के अभी किरिया है एमीनों की सारक्ता बहुत ही महत्पन टॉपिक है उसके बाद में हाइसेन बरक वहापमेन विदी हापमान प्रॉमाइड अभी किरिया बेंजिन डाई एज अभी किरिया लिबर्बान नाइट्रो सो परिक्षन ये बहुत ही महत्पन है ग्रेबियल थेलेमाइड अभी किरिया जब भी महत्पन है नाइट्रो योगीक में नाभी किरिया तो ये है यूनिट पांस नाइट्रोजन योगी एमीनों की सारक्ता हाइसेन बरक वहापमेन व अब एक बात मैं आपको बता देता हूं कि आपने यह थोड़ा बहुत भी पढ़ा है और यह टॉपिक देख लोगे तो आप बड़िया नंबर लेकर आजाओगे और अभी भी किसी स्टूडेंट नहीं पढ़ा है तो कोई भी दो यूनिट देखके उसके मादपूर टॉपिक पढ़ें और जो जो मैंने अभी किरिया हैं बताई है यह मादपूर टॉपिक बताए हैं वो एक बार जरूर पढ़ लें आपके अराम सी यह पेपर निकल जाएगा आपको तीनों पेपर मिलाकर 54 नंबर 500 मेंसे लेकर आने हैं यदि आपके औरगनी केमेस्टी में कम भी आत हैं तो भी आप पास हो जाओगे क्योंकि यह आपको option मिलता है कि तीनों पेपर को मिलाकर आपको पास होना है न कि एक एक पेपर में उसी परकार हम mathematics की बात करते हैं तो 225 में से आपको 81 नंबर लेकर आने हैं वो तीनों पेपर को मिलाकर यदि एक पेपर में आपके 5-10 नं या answer लिखने का परत्न कीजिए तो आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे हम physical chemistry के साथ धन्यवाद